जो वादा किया तो निभाना पड़ेगा। देखो, मैं हमेशा अपने वादे को निभाता हूं, जो वीडियो बोलता हूं वो लेकर आता हूं, लेकिन आप लोग लाइक टारगेट कभी कंप्लीट नहीं करते।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
चलो फिर भी मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए one for all का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, जहां हम ना सिर्फ इसके पावर्स की बात करेंगे बल्कि इसके पास्ट, हिस्ट्री, यूजर्स सबको खंगालेंगे। तो one for all का जो सबसे पहला यूजर था उसका नाम था योइची शिगाराकी, जो कि all for one का भाई था। कनेक्शन देख रहे हो, जो मेन विलेन का भाई है वही मेन हीरो का Quirk लेके घूम रहा है। लेकिन हाँ, वो उस Quirk को लेके पैदा नहीं हुआ था, क्योंकि बचपन में वो क्वर्कलेस था, काइंड ऑफ। अब मैं काइंड ऑफ इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इस Quirk के बारे में किसी को आइडिया नहीं था। इनफैक्ट योइची को खुद नहीं पता था। अब ये Quirk ही ऐसी थी, मतलब इस Quirk की मदद से यूजर बस इसे पास डाउन कर सकता है थ्रू जनरेशंस।
भाई ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया यार।
लेकिन फिर all for one ने सोचा कि मेरा जो छोटा भाई है क्वर्कलेस, इसको थोड़ी पावर दे देते हैं। और पता है वो उसको कौन सा Quirk दिया? बहुत ही बेसिक सा था, जिसकी मदद से वो पावर्स को स्टॉक पाइल कर सकता था। कहने का मतलब मल्टीपल पावर्स को एक बना सकता है, सिंपल। अब अभी तो आपको ये Quirk यूजलेस लग रही होगी, शायद all for one को भी ऐसा ही लगा होगा, लेकिन आगे चल के आपको पता चलेगा कि ये कितनी ओपी पावर थी। तो कहानी आगे बढ़ती है और एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पे one for all all for one से फाइट करता है, बट हम सब जानते हैं कि योइची काफी ज्यादा वीक था। इन दोनों के बीच की जो स्ट्रेंथ थी वो बहुत ही गैप था उसमें, तो ऑफ कोर्स योइची अपना हार जाता है। ऐसा ही रियल लाइफ में भी होता है ना, बड़ा भाई हमेशा छोटा भाई को पेल देता है। एनीवेज, तो हारने के बाद one for all अपने Quirk को पास डाउन करने का निर्णय लिया, इस होप में कि आगे चल के one for all के जो यूजर्स होंगे वो ज्यादा ताकतवर हो जाएंगे ताकि वो all for one को हरा सकें। अब यहाँ अगेन मैं one for all, all for one confuse होता हूं, कुछ उल्टा सीधा कर रहा हूं तो अपना दिमाग लगा के समझ जाना। तो ऐसे one for all second user पे ट्रांसफर हो गया। अब सेकंड यूजर कौन था उसका नाम तो हमें नहीं बताया गया, तो हम उसे सेकंड यूजर कह के ही डिनोट करेंगे। हाँ, इतना जरूर पता है सेकंड यूजर के बारे में कि ये इंसान योइची को जेल से निकलने में मदद किया था। हाँ, वही जेल जिसमें all for one योइची को कैद करके रखा था। तो समय के साथ all for one को चाहिए थी one for all की पावर, और इसको हथियाने के लिए वो कई all for one यूजर्स से लड़ता रहा। वैसे में all for one के हाथों कई one for all यूजर्स मारे गए, लेकिन मरने से पहले हर एक यूजर अपने पावर को पास डाउन कर देता था। इसीलिए one for all पीढ़ी दर पीढ़ी जिंदा रही और स्ट्रांग होती गई। अब जो फोर्थ यूजर था जिसका नाम हिकागे था, उसे यह बात कहीं ना कहीं पता थी कि वो all for one को नहीं हरा पाएगा, इसीलिए one for all होने के बावजूद वो अपने आप को बहुत ज्यादा ट्रेन किया उस हिसाब से ढाला ताकि एटलीस्ट वो थोड़ा सा लड़ सके, सामने टिक सके। लेकिन विधि का विधान देखो, 18 साल के बाद उसकी बॉडी जो है खराब होने लगी और उसे लगा मे बी ये किसी बीमारी की वजह से है, लेकिन हम सब जानते हैं ऐसा नहीं है, बल्कि वो तो one for all को जो पजेस कर रहा था, साथ ही उसका जो अपना Quirk था, इसकी वजह से ही उसकी लाइफ काइंड ऑफ शॉर्ट हो गई थी। वैसे में बंदा क्या करेगा? वेल, वो भी पास डाउन किया one for all को। अब all for one जो है वो one for all को दो बार चुराने का कोशिश किया था, एक बार फिफ्थ यूजर डाइगोरो से और एक बार सिक्स्थ यूजर एन से, लेकिन ऑफ कोर्स वो दोनों बार फेल हो गया, क्योंकि देखा जाए तो सिंबल ऑफ इविल में उतना इविल नहीं है जितना strong sense of justice all for one के यूजर्स में है। खैर, तो अपना सातवां यूजर था नाना, और वो आखिरी यूजर था जिसको all for one ने मारा था। क्यों? क्योंकि उसके बाद हम सबके फेवरेट All Might ने one for all को इनहेरिट किया और All Might दो बार all for one से लड़ा है और दोनों बार all for one को पेला है। वो अलग बात है कि All Might को इंजरीज इसमें काफी ज्यादा हुई थी। साथ ही रिसेंटली manga में क्या चल रहा है ये मुझे नहीं पता, तो कुछ आपको पता है तो कमेंट से बता देना। लेकिन एक बात क्लियर है, जब तक All Might के पास one for all था तब तक वो all for one से नहीं हारा। खैर, तो इतनी गुत्थम गुत्थी के बाद All Might छह साल तक अपनी ड्यूटी पे रहा और हम सब जानते हैं चालीस साल की उम्र के बाद उसने किसको सक्सेसर चुना? मिड ओरिया। मैं इसको midoriya नहीं मिड ओरिया इसलिए बोलता हूं ना क्योंकि साला ये मिड है। खैर, तो जो Quirk है शुरुआत में इसकी ताकत का श्रेय हमेशा midoriya को दिया जा रहा था, लेकिन जैसे जैसे midoriya इस Quirk को सीखा जाना, ये Quirk एक पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी पे पहुंच गया। अब ये पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी क्या है? वेल, ये एक थियरी की तरह है जिसे mha यूनिवर्स के एक साइंटिस्ट दिए हैं जिनका नाम है डॉक्टर क्यूडाई गराकी, I guess. Basically इस थियरी के हिसाब से जब भी एक Quirk पास डाउन होती है तो उसकी स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ती जाती है। तो one for all अब एक ऐसे लेवल पे पहुंच गई है जिसमें उसके पुराने यूजर्स के कॉन्शियसनेस से एक फॉर्म बन रहा है वेस्टीज में। नहीं आया ना समझिए वेस्टीज रेल्म क्या क्या मैं बोल दिया, ठीक है सिंप्लीफाई करता हूं। तो इस वेस्टीज रेल्म को हम एओटी के पाथ्स की तरह मान सकते हैं। वैसे एओटी से याद आया, उस पर भी तो वीडियो बनाना है ना। अरे बन रही है उस पर वीडियो, एक काफी लंबी सी अच्छी सी वीडियो बना रहा हूं, इसलिए थोड़ा समय लग रहा है। और जेजे के का भी जो 45 मिनट्स वाला वीडियो था ना, मैं सोचा था 10-15 दिन में हो जाएगा, पर इतना लंबा है कि इस महीना भर लगेगा। अपडेट्स दे दिया इसी वीडियो के बीच में। खैर टॉपिक वापस आते हैं। खैर तो पुराने जो all for one यूजर्स थे वो फिजिकल फॉर्म में काइंड ऑफ midoriya से बात वगैरह भी कर पाते हैं। साथ ही उनकी जो भी Quirks थी वो one for all के कोर से निकल गई है और अब उनका इस्तेमाल midoriya भी कर पाता है। देख रहे हो कैसे ये क्वर्कलेस बच्चा के पास अब सात आठ नौ Quirk आ गया है। अब सोच के देखो, midoriya के पास जब इतने सारे Quirks आ गए हैं, इतने सारे पावर्स हैं, तो ऑब्वियसली वो धीरे धीरे स्ट्रांग होता जा रहा है। इसलिए तो All Might पूरा रिसर्च किया था पुराने all for one यूजर्स के बारे में, तभी तो वो midoriya को Quirk दिया, उसको सब कुछ बताया। इसी रिसर्च के बीच में ही All Might को पता चला था कि अगर कोई क्वर्कलेस इंसान all for one को इनहेरिट करता है तो वो उसको ज्यादा अच्छे से और ज्यादा टाइम तक चला पाएगा, काइंड ऑफ। इसीलिए हमारा मेन कैरेक्टर क्वर्कलेस है, वरना वो कहां ही सबसे स्ट्रांग बन पाता। ऐसा टिपिकली हम शोनेन में देखते ही हैं, एक सबसे वीक आदमी उसको पावर मिल गया, स्ट्रांग बन गया। बताओ ऐसा किसकी स्टोरी में देखे हो?
अब इन स्पेकुलेशंस के बीच योइची, जो कि फर्स्ट यूजर था all for one का, वो काइंड ऑफ प्रेडिक्ट करता है कि midoriya शायद आखिरी इंसान हो इस Quirk को यूज करने वाला, क्योंकि अब जो ये Quirk है वो सिर्फ एक क्वर्कलेस इंसान को ही पास डाउन करी जा सकती है, और आज के जमाने में एक क्वर्कलेस इंसान को ढूंढना उतना ही मुश्किल है जितना मुश्किल आपको अपनी गर्लफ्रेंड को ढूंढना है। नहीं मिल रही है तुमको तुम्हारी गर्लफ्रेंड, एनिमे वाली वाइफूज, त्याग दो ये सब ड्रीम।
Why not, you stupid bastard?
खैर, तो आप देख पाए होंगे कि all for one कैसे नौ जनरेशंस के थ्रू पास ऑन हुई है और फिलहाल mha यूनिवर्स में ये सबसे ओपी Quirk है, और शायद यही वजह है कि इसको मास्टर कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। आ, देखा जाए तो अगर Quirk मिले तो इंसान मर भी सकता है। देखते हो midoriya कितना चोटिल होता है, बट हाँ वो कंट्रोल अब कर रहा है। Now all might से दो बार पिटाई खाने के बाद all for one वापस से one for all को चुराने का प्लान बनाता है, लेकिन इस बार वो थोड़ा दिमाग लगाया। देखो पहले वो क्या करता था, खुद ही जाता था all for one के यूजर से भिड़ जाता था, लेकिन इस बार वो ऐसा नहीं किया। इस बार वो अपना एक प्यादा चुना जो कि बहुत ज्यादा इविल हो, इतना कि वो ओवर पावर कर जाए one for all के यूजर तक को। नहीं समझे? अरे ऐसे समझो, मान के चलो आपको अपनी एक्स को भूलना हो तो उसके लिए आपको किसी और लड़की को ज्यादा प्यार करना होगा ना, तभी तो अपने एक्स को भूल पाओगे। वैसे ही ईविल ज्यादा तो विल कम तो ओवर पावर। एनीवेज, तो all for one इस काम के लिए किसको चुना? शिगाराकी को, और उसके शरीर को वो अपग्रेड काइंड ऑफ किया, उसको हेट से पूरी तरह भर दिया, यहां तक कि उसमें अपने original all for one quirk को इंपोर्ट भी किया एंड then शिगाराकी के शरीर को ओवर पावर भी किया। तो मोना की मदद से all for one Midoriya से one for all लेने में ऑलमोस्ट कामयाब हो ही गया था, लेकिन ऑफकोर्स हम सब जानते हैं कि वहां पे योइची और नाना बचाए थे उसको। ऐसे भी देखा जाए तो one for all तभी ट्रांसफर हो सकता है जब उसके यूजर का विल हो, है ना? ऐसा ही शायद, या फिर छीना जा सकता है, बताओ तुम लोग कमेंट्स में। वैसे इससे मुझे याद आया कि one for all का जो ट्रांसफरेबल नेचर है इसके बारे में बहुत ही सिलेक्टेड लोगों को पता है। In fact one for all जैसा कोई Quirk एग्जिस्ट करता है ये बात भी कई लोग नहीं जानते हैं। अब ऐसा क्यों? वेल सोच के देखो, अगर सारे विलेंस को ये बात पता चल गया कि all for one transferable quirk है तो भैया वो लोग कैसे कैसे प्लान बनाएंगे इसको हथियाने के लिए, सोच लो तुम। इसीलिए छुपाया जाता है। तो सिर्फ ट्रस्टेड लोगों को ये चीज बताया जाएगा, तुम लोग को नहीं बताया जाएगा, तुम लोग ट्रस्टेड इंसान नहीं हो, लाइक टारगेट नहीं करते कंप्लीट। तो ये तो हो गई all for one के पूरे हिस्ट्री की बात, लेकिन चलिए ये भी बात कर लेते हैं कि all for one में थ्रू आउट द जनरेशंस कौन कौन से Quirks ऐड करे गए हैं। तो अपना जो फर्स्ट यूजर योइची था वो ऑफकोर्स वही मेन Quirk बनाया था, तो उसका कुछ ऐसा एडिशन नहीं, उसी का Quirk है कहो। देन सेकंड यूजर इसमें गियर शिफ्ट नाम के Quirk का एडिशन किया था। गियर शिफ्ट की मदद से कोई भी यूजर चीजों के स्पीड को बदल देता है। इनफैक्ट वो लॉ ऑफ इनर्शिया को इग्नोर करके भी चीजों के स्पीड को मैनिपुलेट कर सकता है। अब थर्ड यूजर ने इसमें फाजिन करके कोई Quirk ऐड करी थी। इस Quirk की मदद से आप अपने बॉडी में, लेकिन मोस्टली पैरों में काइनेटिक एनर्जी स्टोर कर सकते हैं मूवमेंट्स करके रिपीटेटिव। अब जिस पार्ट में एनर्जी स्टोर होगी ना वहां से लाल लाल ग्लोइंग एनर्जी निकलेगी। अब इस स्टोर्ड काइनेटिक एनर्जी का क्या होगा? वेल, इसका इस्तेमाल आप कभी भी कर सकते हैं, जिससे आपके स्पीड और पावर दोनों को बूस्ट मिलेगा। खैर, जो चौथा यूजर था हिकागे, वो इसमें डेंजर सेंस Quirk का एडिशन किया था। अब Quirk के नाम से पता चल रहा होगा कि इसमें यूजर अपने सराउंडिंग में पोटेंशियल थ्रेट्स को डिटेक्ट कर पाता है। याद है ना इस फीलिंग को midoriya कैसे डिस्क्राइब किया था? मानो उसके सर में कोई चाकू मारा हो। इस Quirk से होगा क्या? वेल, यूजर्स को समय मिलेगा सोचने का, एक्शन लेने का कि भैया थ्रेट आ रहा है, करना क्या है। एक्शन भी लेना होता है, लेकिन यहाँ देखो तुम्हारी तरह नहीं कि एग्जाम है तीन महीने में बोर्ड्स का और यहाँ बैठ के वीडियो देख रहे हो, जाओ पढ़ाई करो जाके। एक तो वीडियो लाइक भी नहीं करते, पढ़ाई भी नहीं कर रहे हो, पढ़ाई करो, पढ़ाई करो जल्दी। देख रहे हो मैं कितना चिंता करता हूँ आप लोगों की, आप लोगों के एग्जाम्स की। कोई और यूट्यूबर नहीं करेगा, मैं ही करता हूँ बस। खैर, फिफ्थ यूजर जो था अपना डाइगोरो बैंजो, वो इस Quirk में ब्लैक विप का एडिशन किया था। अब ब्लैक मतलब काला और विप मतलब चटाक। तो ब्लैक विप का जो यूजर होता है वो अपने बॉडी के किसी भी पार्ट से एनर्जी टेंड्रिल्स प्रोड्यूस कर सकते हैं एंड then उसको अपने हिसाब से इस्तेमाल कर पाते हैं। ये टेंड्रिल्स ब्लैक होते हैं जिनके बाहर एक ग्लो इफेक्ट होता है लाइट टील कलर का, एंड ऑफ कोर्स ये मैनिपुलेट हो सकते हैं यूजर के द्वारा कैसे भी। अब तुम खुद ही दिमाग लगा के समझ गए होगे कि इनका इस्तेमाल कैसे होगा, किसी को चटाक से मारने के लिए या किसी को लटकाने के लिए, किसी को खींचने के लिए। बेसिकली रस्सी का आप जिस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो हर तरह से आप इसको कर सकते हो, जस्ट that ये इनहैंस्ड है, थोड़ा अच्छा है, अपने मन के हिसाब से कर पाओगे। अब ये जो Quirk है वो इमोशन से पावर होती है, मोस्टली एंगर से, यानी कि आप जितना ज्यादा गुस्सा होगे ये Quirk उतना ही स्ट्रांग होता जाएगा। खैर, अपना सिक्स्थ यूजर एन इसमें स्मोक स्क्रीन का एडिशन करा था। इस Quirk की मदद से यूजर पर्पल क्लाउड जनरेट कर सकता है, जिस कलर का टी शर्ट मैंने नहीं पहना है, नहीं पर्पल नहीं पहना है। ये क्लाउड्स काफी वाइड एरिया में फैल जाते हैं, जिसको आप कवर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर छुप के अटैक करने के लिए भी। अरे पबजी में नहीं खेले हो स्मोक मार के, वही वैसा ही कुछ। नाउ सेवेंथ यूजर नाना शिमुरा इसमें फ्लोट का एडिशन किया था। अब फ्लोट के नाम से पता चल रहा है कि इसमें यूजर उड़ सकता है, और नाना शिमुरा वही है ना जिसने All Might को भी ट्रेन किया था। किया था कि नहीं बताओ कमेंट्स में तुम लोग। क्वेश्चन में पूछता रहता हूं बीच बीच में तुम लोगों से। फिर एट्थ पे आया था अपना All Might और नाइन्थ पे कौन आया है? midoriya। इन दोनों ने इस Quirk में कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं किया। I guess ये लोग वैसे दोस्त हैं जो कि पार्टी में तो आते हैं लेकिन कॉन्ट्री देने वक्त गायब हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने हिस्ट्री, सारे Quirk सबको कवर कर दिया है और अब कुछ कवर करने लायक बचा नहीं। लेकिन एक सेकंड, एक सेकंड, मैंने आपको अल्टीमेट अटैक्स तो बताया नहीं Quirk का, और बिना अल्टीमेट अटैक के Quirk को समझाना इज जस्ट लाइक बिना मित्सुरी के डीमन स्लेयर और बिना नानामी के जेजे के। देखो कितना मेहनत करता हूं मैं तुम लोगों के लिए, सब समझाता हूं, फिर भी तुम लोग लाइक नहीं करते वीडियो को। तो लाइक करो, इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, डिस्कॉर्ड पे फॉलो करो, दूसरा चैनल सब्सक्राइब करो। बेसिकली लिंक जितना भी दिखता है डिस्क्रिप्शन में सब पे क्लिक कर करके जो भी एक्शन है कर दो यार, प्लीज प्लीज सर। खैर, तो हम लोग अल्टीमेट मूव्स को समझते हैं और यहां मैं सारे अल्टीमेट मूव्स midoriya के पीओवी से एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि फिलहाल वही यूज कर रहा है ना इन मूव्स को, तो वैसे ही समझ पाएंगे अपन। वैसे एक फन फैक्ट बताऊं, bakugo ने भी एक बार one for all को लिया था और वो डेकू के साथ मिलके एक कंबाइंड डेट्रॉइट स्मैश मारा था। पता है कि नहीं आप लोगों को? पता है तो बताना कमेंट में। अब जब डेट्रॉइट स्मैश मैंने बोल ही दिया है तो यही बता देते हैं, पहला मूव है डेट्रॉइट स्मैश। ये कुछ नहीं बल्कि एक तगड़ा सा घुसंड है। one for all के आउटपुट को आप जितना बढ़ाओगे उतना तगड़ा घुसंड, अब भले ही वो पांच परसेंट हो या फिर सौ परसेंट। अब अगला है डेट्रॉइट स्मैश क्विंटिपल, और इसमें गियर शिफ्ट का इस्तेमाल करके डेकू सामने वाले पे पांच लगातार डेट्रॉइट स्मैश पेल देता है, जिससे सामने वाला का दो से चार नहीं हो पाता क्योंकि वो मर ही जाता है। नेक्स्ट है डेलवेयर स्मैश, जिसमें डेकू अपने फिंगर में one for all की पावर को रख लेता है और उससे मारता है ऐसे करके, समझ रहे हो? क्योंकि देखा जाए तो पूरे बॉडी में यूज करने से पूरा बॉडी टूटेगा ना, बस फिंगर से करेगा तो सिर्फ एक फिंगर जाएगा जिसको हील किया जा सकता है। अब अगला है वन के आगे छह जीरो वाला परसेंट डेलवेयर डेट्रॉइट स्मैश। इसमें Deku hundred percent all for one का इस्तेमाल करके डेलवेयर स्मैश, डेट्रॉइट स्मैश सब मार देता है सामने वाला को, सामने वाला गया। क्लिप में आपको दिख रहा होगा कितना खतरनाक अटैक है। Now next up is Manchester smash, जिसमें डेकू one for all के ट्वेंटी परसेंट पावर का यूज करके किक मारता है, वो भी फ्लिप करके। अब फ्लिप क्यों करता है? क्योंकि वो कूल दिखता है। अब अगला जो है वो अटैक नहीं बल्कि काइंड ऑफ एक पावर अप है जिसका नाम है फुल काउलिंग। इस टेक्निक की हेल्प से midoriya शुरुआत में पांच परसेंट, देन आठ परसेंट, फिर दस परसेंट, ऐसे ही अपने all for one के पावर को बढ़ाता जाता है तब तक जब तक उसकी बॉडी ना टूटे। ऑफ कोर्स क्योंकि all for one मैंने बताया था बहुत ही हैवी Quirk है। अब अगला भी एक अटैक नहीं बल्कि एक काइंड ऑफ फाइटिंग स्टाइल है जिसका नाम है फुल काउलिंग शूट स्टाइल। इस फाइटिंग स्टाइल में डेकू अपने हाथों की जगह अपने पैरों का इस्तेमाल करता है क्योंकि legs are more stronger, leg जो करते हैं उनको पता होगा। अगला है सेंट लुइस स्मैश, और इसमें डेकू हवा में उड़ के अपने ओपोनेंट को कुछ राउंड हाउस किक मारता है एट एट परसेंट फुल काउल या काउलिंग जो भी है। अब एट परसेंट से फोर्टी फाइव परसेंट पे जाओ और हवा से नीचे आओ तो हमें एक दूसरा अटैक मिलता है, इसका नाम भी वैसा ही है Saint Louis smash air force. अरे सब एक जैसा ही है, बस नाम इधर उधर थोड़ा बहुत कर दिया और स्टाइल थोड़ा सा अलग है ताकि एनिमेशन थोड़ा कूल दिख सके। जैसा मैंने बताया इस अटैक में डेकू पहले अपने पैर को पीछे करेगा, फिर चटाक से ओपोनेंट को मार के उसको एकदम से नहीं होता है घुसंड, घुसंड नहीं, पैर पैर से मार के पेल देता है। अब अगला है व्योमिंग स्मैश। इसमें one for all के हंड्रेड परसेंट पावर को डेकू अपने आर्म्स में लेके बगल वाले को केहुनी मारता है, ऐसे ऐसे ऐसे, मतलब ऐसे नहीं जोर से मारता है, लेकिन समझ जाओ मेरी भावनाओं को। अब अगला है टेक्सास स्मैश, और ये भी एक घुसंडी है, जस्ट तगड़ा वाला घुसंड है ये। नेक्स्ट है फॉक्स हंड्रेड परसेंट। इसमें Midoriya one for all forty five percent, black whip और फाजिन को कंबाइन करता है जिससे वो one for all की हंड्रेड परसेंट वाली स्पीड पे मूव करता है। अब अगला है फॉक्स हंड्रेड परसेंट मैनचेस्टर स्मैश। नाम से ही समझ गए होगे क्या होगा। ऑफ कोर्स फॉक्स हंड्रेड परसेंट का यूज करके मैनचेस्टर स्मैश मारना, सिंपल। अब अगला अटैक है United States of world smash. इसमें डेकू धीरे धीरे अपने फुल काउलिंग को अपग्रेड करता है टिल हंड्रेड परसेंट। उसके बाद क्या, घुसंड मारता है अपने ओपोनेंट को, फिर ओपोनेंट को इधर उधर भगाता है, उसके पीछे भागता है ताकि अपना मोमेंटम बना सके, देन किक भी मारता है। मतलब काफी ओपी अटैक है। अब ये अटैक एनिमे में तो यूज नहीं किया गया है, लेकिन My Hero Academia का वर्ल्ड हीरोज मिशन वाला मूवी था ना, उसमें इस्तेमाल हुआ है, तो मैंने आपको बता दिया। वैसे इन सारे अटैक्स का नाम यूएस के स्टेट्स पे क्यों है, यूएस जैसा जापान का मांगा है, अच्छा वहां के ऑडियंस को अपीज करने के लिए या फिर कोई और रीजन है, बताओ कमेंट्स में। तो अब इसी के साथ मैंने फाइनली आपको all for one की सारी इन्फो दे दी है, और अगर मैंने वीडियो में all for one और one for all को उल्टा सीधा किया है तो माफ करना, समझ लेना प्लीज, मेरे को बहुत कंफ्यूजन होता है भाई। इसी के साथ इस वीडियो के लिए इतना ही। पसंद आई हो वीडियो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, प्लीज प्लीज सर लाइक कर दीजिए, ठीक है। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, उनसे भी लाइक करवाइए, साथ ही चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी करना। I'll see you guys in the next one. Peace out.